mahua मोइत्रा जी का निष्कासन हुआ तो कहीं ना कहीं महुआ मोइत्रा जी का निष्कासन सारे सांसदों के लिए एक सीख है। जब हम सांसद बनते हैं तो हम संविधान को लेकर शपथ लेते हैं, कुछ नियमों के तहत हमें काम करना पड़ता है और हम सबको ज्ञात रह हो कि हम हम एक कांच के घर में हैं और सारे लोग हमें देख रहे हैं, पूरा देश हमें देख रहा है और हम लाखों लोगों का प्रतिनिधित्व देश की सबसे बड़ी पंचायत में करते हैं। तो ऐसी स्थिति में कहीं ना कहीं बहुत दायित्वपूर्ण व्यवहार होना चाहिए। महुआ मोइत्रा जी के केस में अनैतिकता दिखी और दायित्वपूर्ण व्यवहार नहीं दिखा और इस वजह से आज उनका लोकसभा से निष्कासन हुआ। तो मैं ये कहना चाहूँगी कि लोकसभा स्पीकर साहब को संसदीय प्रणाली को दृष्टि में रखकर, संवैधानिक प्रक्रियाओं को दृष्टि में रखकर काम करना पड़ा। उन्होंने काम किया। Parliamentary standing committee on ethics and privileges ने तीन बैठकें की। महुआ मोइत्रा जी का निष्कासन हुआ तो कहीं ना कहीं महुआ मोइत्रा जी का निष्कासन सारे सांसदों के लिए एक सीख है। जब हम सांसद बनते हैं तो हम संविधान को लेकर शपथ लेते हैं, कुछ नियमों के तहत हमें काम करना पड़ता है और हम सबको ज्ञात रह हो कि हम हम एक कांच के घर में हैं और सारे लोग हमें देख रहे हैं, पूरा देश हमें देख रहा है और हम लाखों लोगों का प्रतिनिधित्व देश की सबसे बड़ी पंचायत में करते हैं। तो ऐसी स्थिति में कहीं ना कहीं बहुत दायित्वपूर्ण व्यवहार होना चाहिए। महुआ मोइत्रा जी के केस में अनैतिकता दिखी और दायित्वपूर्ण व्यवहार नहीं दिखा और इस वजह से आज उनका लोकसभा से निष्कासन हुआ। तो मैं ये कहना चाहूँगी कि लोकसभा स्पीकर साहब को संसदीय प्रणाली को दृष्टि में रखकर, संवैधानिक प्रक्रियाओं को दृष्टि में रखकर काम करना पड़ा। उन्होंने काम किया। Parliamentary standing committee on ethics and privileges ने तीन बैठकें की। महुआ मोइत्रा जी का निष्कासन हुआ तो कहीं ना कहीं महुआ मोइत्रा जी का निष्कासन सारे सांसदों के लिए एक सीख है। जब हम सांसद बनते हैं तो हम संविधान को लेकर शपथ लेते हैं, कुछ नियमों के तहत हमें काम करना पड़ता है और हम सबको ज्ञात रह हो कि हम हम एक कांच के घर में हैं और सारे लोग हमें देख रहे हैं, पूरा देश हमें देख रहा है और हम लाखों लोगों का प्रतिनिधित्व देश की सबसे बड़ी पंचायत में करते हैं। तो ऐसी स्थिति में कहीं ना कहीं बहुत दायित्वपूर्ण व्यवहार होना चाहिए। महुआ मोइत्रा जी के केस में अनैतिकता दिखी और दायित्वपूर्ण व्यवहार नहीं दिखा और इस वजह से आज उनका लोकसभा से निष्कासन हुआ। तो मैं ये कहना चाहूँगी कि लोकसभा स्पीकर साहब को संसदीय प्रणाली को दृष्टि में रखकर, संवैधानिक प्रक्रियाओं को दृष्टि में रखकर काम करना पड़ा। उन्होंने काम किया। Parliamentary standing committee on ethics and privileges ने तीन बैठकें की।